दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। मैं मनोज आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे किस तरीके से डोर में मैग्नेट को लगाया जाता है। जैसे दोस्तों देख सकते हैं ये डोर मैग्नेट है M2 का। इसको हम लोग इस ड्रेसिंग के डोर में लगाएंगे क्योंकि दोस्तों ये हमारा सिंगल डोर है, इसमें थोड़ा सा लगाना ये कठिन हो जाता है। अगर आपके पास डबल डोर है तो उसमें एक डोर को ओपन करके आप बड़ी ईजिली इस डोर मैग्नेट को लगा सकते हैं। बट दोस्तों जहाँ पर ये सिंगल डोर होता है वहाँ पे थोड़ा सा परेशानी होता है। अभी दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने इस डोर में सेंटर में हैंडल को लगाया हुआ है, इसलिए दोस्तों हम लोग इस मैग्नेट को सेंटर में ही इस बॉक्स के अंदर लगाएंगे। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको प्रॉपर दिखाते हैं। अभी हम लोग इस डोर को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों अभी हम लोग इस मैग्नेट को इस बॉक्स के अंदर सेंटर में लगा देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको सेंटर निकाल लेना है जहाँ पे भी आपको लगाना है। अगर दो लगाना चाहते हैं तो आप ऊपर और नीचे की साइड में, अगर आपको एक लगाना है तो आप बीच में लगा सकते हैं हैंडल के सामने। तो अभी दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको इस मैग्नेट को रखना है। ये जो हमारी बॉक्स की धार है उसके ऊपर ये हमारा मैग्नेट का जो प्लेट है इसको आपको चढ़ा लेना है और कुछ इस तरीके से अभी हम लोग इसमें निशान लगा लेते हैं। इसके मैग्नेट में जो हमारा होल आएगा उसके बाद हम लोग इसमें स्क्रू लगा देंगे। तो इसके बाद दोस्तों ये हमारा मैग्नेट है वो यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर फिट हो जाएगा और इसके बाद हम लोग इस डोर पर उसका प्लेट लगा देंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बीच में होल करेंगे। उसके बाद क्या होगा कि थोड़ा बहुत जो हम लोगों को एडजस्ट करना होगा अंदर और बाहर दोस्तों इजीली हो जाएगा वो। अभी फटाफट से हम लोग इसको टाइट कर देते हैं। इसके लिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे 13-6 का स्क्रू प्रयोग कर रहे हैं SS का। काफ़ी इजी प्रोसेस है दोस्तों, आप भी आसानी के साथ मैग्नेट को लगा सकते हैं। दोस्तों अभी तक अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो लाते रहते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने मैग्नेट को प्रॉपर तरीके से फिट कर लिया हुआ है। अभी हम लोग इसको मार्क करने के लिए सबसे पहले ये जो धार है दोस्तों आपको उससे अंदर आपको थोड़ा सा ले लेना है और इसके बाद यहाँ पे भी हम लोग एडजस्ट करेंगे कि दोनों साइड से ये बराबर ही रहे दोस्तों। ज़्यादा उठ जाएगा तो भी प्रॉब्लम हो जाएगा, ये जब हम लोग स्क्रू लगाएंगे तो इसमें लड़ सकता है दोस्तों, आपको बराबर कर लेना है। इसके बाद दोस्तों हम लोग मार्क करने के लिए फेविकोल का इस्तेमाल करेंगे। कुछ इस तरीके से आपको दोनों होल पर फेविकोल को लगा देना है। आप चाहे तो थोड़ा सा ज़्यादा भी लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोग डोर को बंद करेंगे और यहाँ पे पीछे की साइड में ये मार्क आ जाएगा कुछ इस तरीके से दोस्तों देख सकते हैं। यहाँ पे वो उभरा हुआ, यहीं पे दोस्तों हम लोग सिंपली एक बार पेंसिल से निशान लगा लेते हैं। और अब हम लोग इसमें थोड़ा सा ड्रिल करेंगे, क्योंकि दोस्तों हम लोग इसमें अभी 13-4 का स्क्रू लगाएंगे। अगर आपने परफेक्ट तरीके से इसको बराबर करके रखा है तो आप इसमें थोड़ा सा मोटा भी स्क्रू लगा सकते हैं। अभी हम लोग यहाँ पे इसका दूसरा स्क्रू लगा देते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने दोनों स्क्रू को टाइट कर लिया हुआ है। अभी ये हमारा मैग्नेट लगकर तैयार हो चुका है। अभी इसको हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये प्रॉपर तरीके से कैच कर रहा है डोर को, आप इसको देख सकते हैं। और यहाँ पे बहुत मामूली सा गैप है दोस्तों, ये चल जाएगा। अगर आपको उससे भी कम गैप रखना है तो आप इसको मैग्नेट को दोस्तों आपको थोड़ा सा अंदर की साइड में खिसका देना है तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। फिर भी दोस्तों ये हमारा मैग्नेट लग चुका है। आप भी आसानी के साथ इस डोर मैग्नेट को लगा सकते हैं। दोस्तों अगर ये हमारा डोर मैग्नेट फिट करने का तरीका आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। तो चलिए फिर दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.